आज मैं शेयर करूँगी आप लोगों के साथ urad dal ki recipe. ये दाल मैं कैसे बनाती हूँ इसकी recipe मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। ना रेस्टोरेंट स्टाइल ना शेफ स्टाइल, ये मेरे स्टाइल है। चलिए बनाना शुरू करें। हेलो नमस्ते, welcome to my channel Jyotika ki Rasoi. सबसे पहले हम लेंगे ये उड़द दाल। ये उड़द साबुत उड़द दाल लिया है मैंने दो कप और इसमें मिलाएँगे आधा कप ये मैंने राजमा मिलाया है। और इसके बाद आप चने की दाल भी मिला सकते हो, लेकिन मैं चने की दाल नहीं मिलाती हूँ। और ये मैं पाँच छः घंटे के लिए डिप करके रख दूँगी। ये हमने पाँच छः घंटे भिगोने के बाद ये दाल है और अच्छे से भीग गया है। इस तरह से प्रेस करने से इसका छिलका उतर जाए, इसका मतलब अच्छे से भीग गया है। और इनको अच्छे से वॉश करने के बाद हम कुकर में डाल के इसको बॉईल करेंगे। और इन्हें बॉईल करने के लिए इसमें पानी डालेंगे और इसमें कोई मसाला कुछ नहीं डालना है। पानी और नमक के साथ हमें इन्हें उबालना है। पानी आपको जितना दाल डाला है ना, तीन गुना पानी डाल के और नमक आप स्वाद अनुसार डाल के इनको छः सात सीटी आने तक अच्छे से बॉईल कर लीजिए। ये हमने दाल बॉईल कर लिया है, ये देखिए, और दाल अच्छे से बॉईल हो गया है। प्रेस करने से ये इस तरह से दब जा रहा है तो अच्छे से बॉईल हो गया है। हमने दाल फ्राई करने के लिए टमाटर ले लिया है दो और ये पेस्ट बना लिया है और प्याज दो बारीक काट काट। ये दाल फ्राई करने से पहले हम इसमें डालेंगे आधा कप दूध। आधा कप फुल क्रीम दूध इसीलिए डाल रहे हैं क्योंकि हम क्रीम वगैरह कुछ नहीं डालेंगे। चलिए अभी फ्राई कर लेते हैं दाल। और फ्राई करने के लिए कढ़ाई में मैंने दो चम्मच भर के ये सरसों का तेल डाल दिया है। तेल जैसे गर्म हो जाए हींग डाल देंगे। साबुत मसाला, ये मसाला मैंने डिस्क्रिप्शन में लिख दिया है, आप देख लीजिएगा। और ये साबुत मसाला डालने के बाद और मैं अच्छे से इनको भून लूँगी। और भूनने के बाद जैसे ये अच्छे से भून जाए तो हम प्याज डाल देंगे। ये मैंने दो मीडियम साइज़ का प्याज काट के ले लिया है बारीक बारीक। और इन्हें डालने के बाद अच्छे से प्याज को भी अच्छे से भूनना है। और इसमें डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, इन्हें भी साथ में ही भून लेंगे। और ये देखिए अच्छे से भूनना है। आपको अदरक लहसुन और प्याज और ये जो गरम मसाला डाला है ना साबुत, इन इन्हें डाल के अच्छे से भूनना है। ये बहुत ही टेस्टी दाल बनता है। ना इसमें मक्खन ना घी ये सब नहीं डालने से भी ये बहुत स्वादिष्ट बनता है। और ये मैंने डाल दिया टमाटर और हरी मिर्च। ये टमाटर को मैंने बारीक कद्दूकस करके डाला है। और नमक डाल देंगे, अच्छे से भून लेंगे। नमक डालने से टमाटर अच्छे से कुक्ड हो जाता है तो मैं नमक डाल दिया है। इसमें डालेंगे ड्राई मसाला, एक टीस्पून डाला है लाल मिर्च, एक टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून डाला है मैंने गरम मसाला, हाफ़ टी स्पून डाला है हल्दी पाउडर। और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इससे पहले हम डालेंगे इसमें कसूरी मेथी। ये बहुत ही टेस्टी बनेगा कसूरी मेथी डालने से। कसूरी मेथी डालने के बाद हम अच्छे से भून लेंगे मिक्स करके। और जैसे ही ये ऑयल सेपरेट आउट होने लग जाएगा तो हम इसमें डाल देंगे बॉयल दाल। ये देखिए दाल डाल दिया है और इसमें डाल देंगे पानी। पानी आप जितना पानी आप ग्रेवी जैसे पसंद करते हो इस तरह से पानी थोड़ा सा डाल दीजिए। और डालने के बाद हमें 10 मिनट इन्हें उबालना है, ढक्कन बंद करके उबालना है। ये हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है और ये अच्छे से बॉईल करना है हमें। बॉईल करने के बाद देखिएगा ये बहुत ही टेस्टी दाल बनके तैयार होगा। और ये देखिए हमने दाल को बॉईल कर लिया है 10 मिनट और 10 मिनट बॉईल करने के बाद ये देखिए अच्छे से दाल दाल कुक्ड हो गया है। और इसमें हम डालेंगे अभी हरा धनिया। हरा धनिया डालने के बाद ये दाल हम सर्व कर लेंगे। ये देखिए बहुत ही टेस्टी दाल बनके तैयार है। इन्हें आप रोटी, पराठा, नान और राइस के साथ परोस सकते हैं। इस recipe को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए।